नमस्कार स्वागते आपका जेजेन नीज की एक और खास रिपोर्ट में और मैं हूँ आपके साथ पल्लवी उदमसी नगर से एक चौकाने वाली खबर सामने आ रही है जिसमें अवैत खननन का बोल बाला हो रहा है अवैत खननन को लेकर कई बार वर्चस्व और आपस संगर्स की घटनाय सामने आती रहती है ऐसे मैं काशिपूर से ये मामला एक बार फिर सामने आ रहा है जिसमें आई टी आई थाना शेत्र के अजीतपूर में गाउं वालों और खननन माफियों का आपस में खूनी संगर्स हुआ इसके साथ ये अजीतपूर के लोगों ने कहा कि उत्रप्रदेश के घोसिपूरा के खरन माफिया अवैद खरन कर अपने वाहनों को लेकर अजीतपूर शेत्र से निकलते हैं इस वज़े से पिछले कई दिनों से वे लोग अवैद खरन से हो रहे धूल प्रदूशन और हासे के कारण धन्ना प्रदेशन कर रहे हैं पता दें कि रेगवाशाम को अचानक कई वहनों से 100-500 लोग असनले प्लाठी और तंडे लेकर धन्ना वाले जगे पहुच गए जिस समय गाओं के 15-20 लोग ही धन्ना इस्तर पर बैठे थे जिसके बाद हतियार बंद लोगों ने आते ही इन लोगों से मार पीट और फाइरिंग शुरू कर दी और ये फाइरिंग लगबग आदे घंटे तक चली जिसमें 4-5 लोग घैल हो गए और एक के हाथ में छर्रे लग गए जिसके बाद घटना की सूचना मिलते ही पुलिसी पहुशने से पहले ही खरन माफिया मौके से फरार हो गए फिलहाल की इस खास्तिपोर ने बस इतना ही ऐसी ही तमाम खबरे देखने के लिए देखते रहे जेजेन न्यूज धन्यवाद